बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे किचन में आज बन रहा है बहुत ही मज़ेदार सा mutton korma, जो कि बिल्कुल देगी स्टाइल का korma है और बहुत सिंपल है। तो हम इसे शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने प्याज ब्राउन करने रख दी है। डेढ़ कप तेल लिया था मैंने। प्याज मैंने ब्राउन करने का प्रोसीजर बहुत लंबा है, इसलिए नहीं दिखाया। चार मीडियम स्लाइस की अनियन है ये और इन्हें मैंने फ्राई कर लिया है और इन्हें मैं निकाल लूँगी। प्रेशर कुकर में इसलिए कर रही थी कि मुझे इसी में गोश्त गलाना था, थोड़ा जल्दी था, इसलिए आप नॉर्मली भी बना सकते हैं इसको। अब तेल जो है वो थोड़ा सा कम हो गया है, तो आप अगर चाहें तो कम तेल ले लें। मैंने इसमें डाल दिए हैं कुछ खड़े मसाले, जिसमें हैं दो दालचीनी के टुकड़े, उसके बाद हैं दो बड़ी इलायची और चार छोटी इलायची जो हरी वाली होती हैं वो, और थोड़ी सी लौंगें और काली मिर्चें हैं, आप दस दस तकरीबन समझ लें, वो मैंने इसमें डाल दी हैं। वो डाल के हम मसाला थोड़ा सा कड़कड़ाएंगे ताकि अच्छी सी खुशबू आ जाए। और उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, वो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा जाता है। ये डाला है मैंने तकरीबन फ्रेश पीस के तीन टेबल स्पून, वो मैंने इसमें डाल दिया है। ये डाल के मैं हल्का सा इसे सौते करूँगी और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी mutton. फ्रेश mutton है मेरे पास, हड्डी वाला जो होता है नॉर्मली वही है, और वो दो किलो है मेरे पास। वो डालने के बाद मैंने थोड़ा सा भूना है कि इसका कलर चेंज हो जाए। तो आप लोग देख लें mutton है, आप इसे नॉर्मली गलाएं। मैंने इसे प्रेशर में गलाया था और प्रेशर का हिसाब आप अपना रख सकते हैं। जैसे इसका थोड़ा सा कलर चेंज हुआ है, मैं इसमें कुछ मसाले ऐड कर दूंगी, जिसमें नमक है वो अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। मैंने वन एंड हाफ टी स्पून डाला था। उसके साथ में दो टेबल स्पून इसमें धनिया पाउडर था, एक टी स्पून इसमें था गरम मसाला पाउडर और one and half table spoon तकरीबन समझ लें ये लाल मिर्चों का पाउडर, अपने हिसाब से तेज़ या कम ले लें आप। और उसके बाद है थोड़ी सी हल्दी, हाफ टी स्पून समझ लें। और ये है जायफल जावित्री का पाउडर, ये मैंने वन थर्ड टी स्पून लिया है। आप ये समझ लें एक चुटकी भर के ले लें, ये आ जाएगा इतना। ये इसका की इंग्रेडिएंट है, ये मिस नहीं होना चाहिए। ये मैंने इसमें डाल दिया है और ये डालने के बाद इसे मैंने कर दिया है अच्छे से मिक्स। मैंने इसे भूना है तकरीबन दो से तीन मिनट भूना है तेज़ आंच पे, और उसके बाद में मैं इसमें पानी डाल के इसे पकने दूंगी। तो आप लोग देख लें मैं इसे भून रही हूँ, क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा बाद में नहीं भूना जाएगा। इस वक्त जो गोश्त का कच्चापन है उसे ख़त्म करने के लिए आपने इस वक्त ही भूनना है। तेल थोड़ा सा बाहर आ जाएगा, मसाले सारे रच बस जाएंगे, तो हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी आप अपने प्रेशर कुकर के हिसाब से डाल लें। मैंने इसमें एक ग्लास तकरीबन पानी डाला है, जिसमें ये गल जाएगा मेरा गोश्त, क्योंकि मैंने वैसे भी प्रेशर कुकर में बनाना है। आप इसे नॉर्मली गलाएं तो अपने हिसाब से पानी डालें कि जितना पानी खुश्क हो जाए। अब मैं इसे लगा दूंगी सीटी। अगर आप प्रेशर में बना रहे हैं तो आप लगाएं इसमें दो या तीन सीटी अपने प्रेशर के हिसाब से। मैंने इसे गला लिया था, दस मिनट बाद चेक किया था तो गोश्त अच्छा से गल चुका था। ये रेडी हो गया है। मैंने पॉट चेंज कर दिया है, मैंने उसमें नहीं पकाना था, सिर्फ गलाना था। पॉट चेंज करके अब आप लोग देख सकते हैं गोश्त अच्छे से गला हुआ है, बिल्कुल बाहर नहीं आ रहा है, और वो तेज़ आंच पे मैंने रख दिया है पकने के लिए। <clears throat> उसके बाद में मैंने डाल दिया है वन एंड हाफ कप दही। दही मेरे पास गाढ़ा है और वो मैंने इसमें डाल दिया है।
वो डालने के बाद मैंने इसे मिक्स कर दिया है और उसके बाद मैं इसे तेज़ आंच पे खुला रख के ही पकने दूँगी। मुझे इसका पानी ख़त्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जितना होगा उसी में मैनेज कर लेंगे। अब आप ये देख लीजिए, ये है फ्राई किए हुए प्याज। अगर चाहें तो इसे आप हाथों से मसल लें। मैं इसे ब्लेंडर में डाल के, ग्राइंडर में डाल के अच्छे से इसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ, जिससे ये चूरा सा हो जाए थोड़ा। मुझे खड़ा प्याज बिल्कुल नहीं अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसे वैसे कर लिया है। तो आप लोग देख लें, इस वक्त मैंने जैसे ही वो हो गया है उसी वक्त मैंने डाल दिया है। कुछ ऐसा नहीं है कि पानी इतना कम हो या ज़्यादा हो तो डाला जाए, वो डाल दिया है और वो डाल के मैं इसे भूनूंगी। तकरीबन 10 मिनट लगेंगे इसके बाद। प्याज डालने के बाद बहुत तेज़ी के साथ जो है वो आपका सालन तैयार होना शुरू हो जाएगा और अपनी शक्ल एकदम चेंज कर लेगा। मैंने इसे बहुत शॉर्ट करके दिखाया है, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं दिखाया, लेकिन यकीन करें कुछ भी मिस नहीं हुआ। अब ये है कि मैं इसे मिक्स करती जा रही हूँ, तेज़ आंच पे मैं इसे चलाती जा रही हूँ। चलाने का प्रोसेस इसलिए ज़्यादा दिखाया है, मेरे पास तो वो आ, ये है नॉन स्टिक, इसमें ये स्टिक नहीं करेगा, लेकिन फिर भी प्याज लगने लग जाती है। तो आप देखिए कितनी जल्दी से इसकी ग्रेवी जो है वो थिक होने लग गई है। अगर आप नॉन स्टिक में बनाएं तो भी चलाएं, नहीं चलाना मतलब नॉन स्टिक नहीं है तो तो ज़्यादा चलाएं, वरना ये नीचे लग जाएगा। और उसके बाद देखिए तेल वैसे ही ऊपर आना शुरू हो जाता है, मसाला एक अच्छा सा तैयार होना शुरू हो जाता है, बहुत अच्छी सी ग्रेवी लगने लग जाती है और उसी वक्त आपको खुशबू आने लगेगी जैसे आपके पास देग तैयार हुई है, देग का सालन आया है। तो देखिए आप ये कितनी तेज़ी से तैयार होता जा रहा है और बहुत ही मज़ेदार और खुश शक्ल सालन जो है वो रेडी हुआ है हमारा korma. और ये बिल्कुल सिंपल और मज़ेदार रेसिपी है। जब आपको लगे ये रेडी है उस वक्त में आप इस पर डाल दें दो हरी इलायची। वैसे हम पहले डाल चुके हैं लेकिन इस वक्त डाली जाए तो खुशबू डबल हो जाती है। दो डाली हैं मैंने वो, और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा केवड़ा एसेंस। मेरे पास एसेंस है, अगर आपके पास केवड़ा वाटर है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं, एसेंस है तो थोड़ा सा डाला जाता है। कुछ ड्रॉप्स लें या वन फोर्थ टी स्पून के करीब मैंने इसमें वो डाल दिया है। वो डाल के मैंने इसे सिर्फ चलाया है। इस वक्त फ्लेम बिल्कुल मैंने लो कर दिया है जिस वक्त ये दो चीज़ें डाली हैं। और उसके बाद मैंने सिर्फ चला के दम लगा दिया है पाँच मिनट के लिए। फिर मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ इसे। जी नाज़रीन, हमारा बहुत ही मज़ेदार mutton korma तैयार है जो कि बहुत ही शानदार तैयार होता है। आप इसे नान के साथ खाएं या तंदूर वाली रोटी के साथ या घर की रोटी के साथ, ये सबके साथ बहुत अच्छा लगता है और आपको बिल्कुल लगेगा ये कोई शादी वाला korma है और जो कि बहुत ही सिंपल तरीके से तैयार होता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी है। साथ ही अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 उसे सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।